Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम कोटी बनाएंगे। तो इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए हमने वन मीटर फैब्रिक लिया है और लाइनिंग भी लिया है वन मीटर। ये लाइनिंग कॉटन का है। तो सबसे पहले हम लाइनिंग पे Cutting करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। तो ये देखिए यहाँ पर ये हमारी ओपन साइड है, ये फोर लेयर्स है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और इसकी रेडी लेंथ फिफ्टीन इंच की है। वन इंच हम मार्जिन ले लेंगे तो सिक्सटीन इंच की लेंथ हमने ली है यहाँ पर। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर टेन इंच। और चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमें ये कपड़े का फोर फोल्ड ले लेना है। अभी यहाँ पर हम कमर का फोर्थ पार्ट प्लस डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेंगे तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब यहाँ पर वन इंच पे मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। अभी आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप लेंगे टू इंच बैक के लिए और फ्रंट के लिए लेंगे फाइव इंच। उसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी राउंड शेप दे देंगे। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम Cutting करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से Cutting करेंगे। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की Cutting करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की Cutting कर ली है।
अभी हम मेन फैब्रिक पे Cutting करेंगे। तो मेन फैब्रिक को हमने टू फोल्ड करके रखा है। ये फोल्ड साइड है। अभी इसके ऊपर हम फ्रंट का पार्ट रखेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। उसके बाद यहाँ से हम पिंस लगा लेंगे और इसी शेप में इसकी Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है। तो इस तरह से मेन फैब्रिक पे हमने फ्रंट पार्ट की Cutting कर ली है। अभी हम बैक का पार्ट कट करेंगे तो इसके लिए हमने मेन फैब्रिक को फिर से टू फोल्ड किया है। इसके ऊपर हम बैक का पार्ट रखेंगे और इसी शेप में इसकी Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है बैक पार्ट की भी। अभी स्लीव्स की Cutting करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये यहाँ पर ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और ये फोर फोल्ड हमने लिया है 9.5 इंच का, जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ हमने 12 इंच की ली है। ये एल्बो तक की लेंथ है, लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप देंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की Cutting कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की Cutting कर ली है। अभी यहाँ पर सेंटर में कट लगा लेंगे। उसके बाद स्लीव्स को ओपन करेंगे और यहाँ पर हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ कर लेंगे और इसकी Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से स्लीव्स की Cutting कर ली है हमने। अभी हम मेन फैब्रिक पे स्लीव्स की Cutting करेंगे। तो हमने मेन फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है और अभी इसके ऊपर हम स्लीव्स को ओपन करके ही रखेंगे और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे और स्लीव्स की Cutting कर लेंगे। तो इस तरह से हमने Cutting कर ली है।
तो देखिए ये दो स्लीव्स हमने कट किए हैं मेन फैब्रिक पर भी। अभी Stitching करेंगे तो ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है, तो लाइनिंग भी है इसमें। अभी हम इसे फोल्ड करेंगे बीच से और इसे सेंटर से कट कर लेंगे। तो इस तरह से फ्रंट पार्ट को सेंटर से कट कर लेना है। अभी लाइनिंग को हम इसके ऊपर रखेंगे। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है। उसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो उसके पहले ये हमने डोरी बनाई है, तो डोरी को हम यहाँ पर कॉर्नर पे रखेंगे इसके बीच से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने डोरी बनाई है, इसे भी हम यहाँ पर कॉर्नर पर रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। और कट लगाने के बाद में हम लाइनिंग को रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। दूसरे साइड के भी लाइनिंग को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमारी डोरी भी अटैच हो गई है। अभी दोनों पार्ट्स को हमें अटैच करने के लिए यहाँ पर टॉप स्टिच लगा देना है। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा दिया है। तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट रेडी है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे, तो इसके लिए हम लाइनिंग को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और नेक में सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और लाइनिंग को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। उसके बाद यहाँ पर भी हमें टॉप स्टिच लगा लेना है। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है और दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है और शोल्डर्स अटैच कर लेना है। अभी हम स्लीव्स को रेडी करेंगे। तो स्लीव्स के ऊपर हमें लाइनिंग को उल्टा रखना है और यहाँ पे बॉटम में सिलाई लगा देनी है। इसी तरह से दूसरे साइड के स्लीव्स के ऊपर भी हमें लाइनिंग को रखना है और बॉटम में सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी लाइनिंग फैब्रिक को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। और पूरे स्लीव्स में हम टॉप स्टिच लगा लेंगे तो दोनों पार्ट्स अटैच हो जाएंगे। इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमने सिलाई लगाई है, इसे भी अभी रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे और पूरे में टॉप स्टिच लगा लेंगे। अभी शोल्डर पे हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रख देना है और इसे स्टिच करना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी हमें स्टिच कर लेना है। तो हमने स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम इसे उल्टा करेंगे और दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर लेंगे। तो हमने फिटिंग कर ली है। अभी हम बॉटम फोल्ड करेंगे। तो इसे हम इस तरह से ओपन करके रखेंगे। तो इसे हमें सीधा करके रखना है। और हमने ये स्ट्रिप ली है सीधी पट्टी। तो स्ट्रिप को हाफ इंच बढ़ाते हुए हम यहाँ पर रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पर हम किनारे से सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर भी हाफ इंच एक्स्ट्रा स्ट्रिप रखनी है। तो हमने इस तरह से स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी जो एक्स्ट्रा स्ट्रिप है इसे हम इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इसको हम अंदर की तरफ डबल फोल्ड करके हैंड स्टिच कर लेंगे अच्छी फिनिशिंग के लिए।